इस विदियो में आप देख सकते ही कि अनुपमा यानि कि रुपाली गांगुली बप्पी लहरी की बेटी रिमा लाहरी को समझाने की कोशिश कर रही है कि वो खुद को समहा ले दूसरी तरह रुपाली गांगुली के चेहरें बे आप साफ साफ देख सकते हैं कि वो कितनी मायूस है रुपाली गांगुली और बपी लहरी का रिष्टा बहुत ही क्लोस था रुपाली गंगोली की पिता अनिल गंगोली फिल्म डिरेक्टर और स्क्रीन राइटर थे उनकी पिता और बपी लेरी की बीच बहुत खास दोस्ती थे बपी लेरी की निदन होने की खबर सुने के बाद रुपाली गंगोली ने एक तस्वीर के साथ emotional note लिखा था उन्होंने रिखा था, the legend, the king of music, my kaka. So many memories, childhood spent at your house. Papa and you started from agreement and went on to do so many films and evergreen songs. So many recordings, so many conversations, so much love and warmth. You always singing, यार बीन चैन का हरी, everything we met. Our conversations about Papa will miss you. For me, an era has ended today. Thanks for watching this video. Television, दुनिया की छोटी बड़ी नियूस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आये तो comment, like जरूर करना, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में.